भव्य पुराण की कथा के अनुसार देवी सती ने अपने पिता की बातों से चिढ़कर अपने शरीर का त्याग किया था। उन्होंने अपने पिता से यह वादा किया कि वह हर जन्म में हमेशा शिव की पत्नी के रूप में वापस आएगी। इस प्रकार जब उन्होंने अपना अगला जन्म पार्वती के रूप में लिया तो उन्होंने उस विशेष जन्म में भगवान शिव को अपने पति के रूप में प्राप्त करने के लिए तपस्या की। सौभाग्य सुंदरी व्रत देवी पार्वती सती दुर्गा को प्रसन्न करने का सबसे आसान तरीका है। इस दिन महिलाएँ सोलह श्रृंगार करती है। सौभाग्य सुंदरी व्रत के दिन महिलाएँ सुबह जल्दी उठकर स्नान आदि करके अच्छे कपड़े पहनती है और सोलह श्रृंगार करती है। इस दिन महिलाएँ सोलह श्रृंगार में मेहंदी लगाती है। सिंदूर, मांग टीका, काजल, हार, कान की बाली, हाथों में चूड़ियाँ, बालों में गजरा, कमरबंद, पैरों में पायल और खुशबू के लिए परफ्यूम का इस्तेमाल करती है। सौभाग्य सुंदरी व्रत का महत्व पौराणिक।